अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जी छोटी सी एक सूप जो कि पेट की चर्बी के हवाले से है। इसको जी बनाएं और पेट की चर्बी जी गर्मियाँ आने से पहले कम करें और अपना वेट भी लूज़ करें। जिस दिन एक दिन जी डाइट जो है हमारी आउट हो जाती है, बिरयानी खा ली है, गोश्त खा लिया, उस दिन जी अगले दिन अपनी डाइट में सारा दिन इस सूप को ट्राई करें और जी अपना वेट जो है वो एक हफ़्ते के अंदर कम करें। सबसे पहले जी मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं, उसके अंदर मैंने अब डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और इसको मैं पकने के लिए रख दूँगी तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए। जैसे ही टमाटर जो हैं वो गल जाएंगे तो मैं जी इनको उतार लूँगी। बहुत इजी है, बहुत आराम से बन जाती है। सिर्फ तीन टमाटर चाहिए और अगर आप चाहो तो आप इसके साथ और भी चीज़ें शामिल कर सकते हो जो मैं आगे जाके आपको बता दूँगी। टमाटर जी हमारे गल गए हैं। स्टेनर की मदद से मैं इनको निकाल लूँगी उस बर्तन में जिसमें मैंने इनको ग्राइंड करना है और इनकी सूप बनानी है। इतना सा टाइम है जी, फटाफट ये सूप बन जाती है, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए हमें। तीनों टमाटर जो हैं वो मैंने निकाल लिए हैं और अब मैं इनको जी ग्राइंड कर लूँगी। ग्राइंडर की मदद से हैंड शेक हैंड वाला जो सा ग्राइंड होता है उससे भी आप कर सकते हो, या अगर आपके पास दूसरी मशीन है तो आप उसके अंदर डाल के इसको कर लो, या कुछ भी नहीं है जी आप हाथों की मदद से कर लो। थोड़ा सा मैं इसके अंदर पानी शामिल कर रही हूँ। अगर आप लोग चाहो तो आप पानी ना शामिल करो, आप इसको स्किप कर सकते हो। जिन जिन पानी में, जिस पानी में मैंने इनको उबाला था उसी वाले पानी को जो है मैं जी इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। ये जी हैंड ब्लेंडर है, इसके साथ मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी अच्छी तरह से और जी इसकी, इसको सूप की शक्ल में जो है वो बना लूँगी। आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है। एक हफ़्ता सिर्फ इस सूप को ट्राई करें और मुझे फिर कमेंट बॉक्स में आ, आके आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि आपको कितना इसका फ़ायदा हुआ है इस्तेमाल करने का। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए, थोड़ा जैसे सिर्फ एक टमाटर है, घर में आसानी से मिल जाते हैं। डाइट की डाइट और आसानी की आसानी। ये जी इस तरह इसका टेक्सचर तैयार हो गया है। अब जी मुझे ये थोड़ा सा पतला लगा था इसलिए मैं इसको दोबारा उसी बर्तन में डाल रही हूँ और हल्का सा जी इसको पका लूँगी। थोड़ा सा आप चाहो तो आप टमाटर की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा कर सकते हो या पानी जो है वो ज़्यादा रख सकते हो, आपकी जैसी मर्ज़ी है। सिर्फ जी टमाटर उबालने हैं और उसके अंदर पानी डालना है और ब्लेंड कर लेना है। नमक जो है जी वो मैंने हस्बे ज़रूरत जो है वो डाला है, काली मिर्चें डाली हैं मैंने अंदर। आप चाहो तो आप इसके अंदर लेमन ऐड कर सकते हो, आप चाहो तो आप इसके अंदर broccoli ऐड कर सकते हो, आप चाहो तो आप इसके अंदर कैबेज जो है वो छोटी छोटी काट के करो जी, बहुत मज़े की बनती है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करें। इसी के साथ जी मुझे इजाज़त दें, मेरी अगली वीडियो तक आप जी इंजॉय करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें। हफ्ते में तीन दिन कम से कम ये सूप पिएँ और बाकी दिन जी अपना जो आपका खाना घर में नॉर्मल बनता है उसको ट्राई करें और वेट लूज़ करके जी मुझे भी बताएं। अल्लाह हाफिज़।